भारत, एक सम्रद्ध देश और हमारे पशू हमारी सम्रद्धी की निशानी आज के बातावरन में बढ़ते प्रदूशन से जहां पशों में विमारियों का खत्रा बढ़ रहा है वही पर प्राकरतिक रूप से मिलने वाले पशू आहारों में अशुद्धियों की सम्भावनाएं बढ़ गई है ऐसे में उत्कृष्ट गुणवत्ता वाले पशू आहार उत्पादों की आवशक्ता बढ़ गई है और जै दुर्गा ओईल एक्स्ट्रेक्शन प्राइविट लिमिटेड का मिलकियाना पशू आहार इस श्रेडी में एक अग्रणी नाम है और बहुत ही उच्च कोटी का उत्पाद है जै दुर्गा ओइल एक्स्ट्रेक्शन प्राइविट लिमिटेड रिफाइन राइस ब्रान के क्षेत्र में एक अग्रणी नाम है यह प्लांट 36 गड़ के प्रमुख राइस ब्रान प्रोसेसर्ज में से एक है कमपनी के स्थापना साल 2006 में कमपनी के मार्ग दर्शक श्री जगन्नात अग्रवाल एवम डारेक्टर श्री शिव कुमार अग्रवाल एवम उनके छोटे भाईयों अनिल, हरबिंद और राजेंद्र अग्रवाल के कुशल मार्ग दर्शन में की गई राइस ब्रान ओईल के क्शेत्र में दुर्गा, संजीवनी और ब्राइट जैसे ब्रैंड से जै दुर्गा ओईल एक्स्रेक्शन प्राइविट लिमिटेड ने मार्केट में अपनी एक अलग पहचान बनाने के बाद अपने सैयंत्र में निर्मित, उप उत्पाद, डी राइस ब्रान के बहतर उप्योग एवं गौमाता को उत्कृष्ट पशु आहर प्रदान करने के उद्देश से मिल कियाना पशु आहर का निर्मान किया है इसमें बहुत अच्छी क्वाल्टी का संतुलित पशु आहर बनेगा और गायों के नसल भी अच्छी सुधरेगी आईए हम आपको दिखाते हैं मिल कियाना पशु आहर का निर्मान कैसे होता है सबसे पहले कच्चा माल जैसे मक्का, डी ओसी, खली, राइस ब्रान, मुलासेस आदी की गुणवत्ता की जाच की जाती है जैसे प्रोटीन, फैट, फाइबर इत्यादी लैब में सभी कसौटियों पर खरा उतरने के बाद ही कच्चे माल को उत्पादन के लिए प्रयोग किया जाता है इसके बाद कुशल वैग्यानिकों के द्वारा विभिन पशुओं के आधार पर फॉर्मिला तयार किया जाता है जैसे मिल कियाना 2,000, 4,000, 6,000, मिल कियाना 8,000 आदी अब विभिन कच्चे माल को बड़े बिंज या साइलोस में इखटा किया जाता है इसके बाद आटो बैचिंग पद्धती के माध्यम से कच्चा माल तौला जाता है आटो बैचिंग अर्थात माल को कम्प्यूटर के माध्यम से तौल कर बैचिंग की जाती है जिससे की माल की तौलाई निश्चित अनुपात में फॉर्मूले के आधार पर ही होती है जिसमें गलती की कोई गुंजाईश नहीं होती अब इस माल को ग्राइंडर के माध्यम से पिसाई कर उसका बारीक पाउडर बनाया जाता है जिससे की साबुत अनाज गोबर में ना निकल सके इसके बाद इस बारीक पिसे हुए पाउडर को अच्छे से मिक्स किया जाता है साथ ही इसे संतुलित पशुहार बनाने के लिए इसमें मिनरल, सोडा, फॉसफोरस, विटमिन, टॉक्सिक बाइंडर, बाइपास प्रोटीन एवं फैट मिक्स किया जाता है इसके बाद आती है सबसे मात्वपून प्रोसेस जिसे स्टीम कंडिशनिंग कहते है इस प्रोसेस में माल को 80-85 डिगरी सेंटीग्रेट तक भाब प्रणाली द्वारा गर्म किया जाता है जिससे इसमें किटाडूओं का नाश होता है साथ ही मक्का, सोया बीन, सरसो आदी का उपरी आवरन टूट जाता है और पशों को आहार से स्टार्च और प्रोटीन आसानी से और अधिक मात्रा में मिलता है अब माल को पैलेट अर्थाद गोली प्रारूप में बदला जाता है जिससे पशू पालक की पशू आहार की वेस्टेज कम होती है अब इन पैलेट को बड़े कूलर्स के माध्यम से ठंडा किया जाता है इसके बाद अत्याधुनिक उपकरणों से लैस लैब में इसकी गुणवत्ता को मापा जाता है और यहां से पास होने के बाद इसे सुरक्षित एवं मजबूत बोरों में मशीनों की मदद से पैक एवं सील किया जाता है और डीलर्स के माध्यम से पशू पालकों तक पहुचाया जाता है हम एक किसान को एक और रोन सहाता भी पतान करना चाहते हैं हम अपने और नियर फूचर प्रिजर्ट्स के जाए उनको एक A to Z solution प्रोवाइट करने की कोशिश करेंगे ताकि एक गौव करशक अच्छे तरीके से अपनी डेरी संचालित कर सेचे मिलक्याना पशुभार में हमने क्वालिटी को हमेशा प्रात्मिक्ता दी है चाहे वो raw material के purchasing हो, चाहे processing हो, चाहे packing हो, चाहे delivery हो हर process में हम quality का special ध्यान रखते हैं जहां तक मैं process की बात करूँ, process में भी हमने latest technology का अपनाए हुआ है हम feed को steam cooking के द्वारा produce करते हैं feed की quality बहुत अच्छी बनती है और उसकी digestibility भी अच्छी होती है जै दुरुगा ओइल एक्स्ट्रेक्शन प्राइविट लिमिटर ये तैय करता है कि हर क्षेत्र के ग्रहकों तक बेस्ट क्वालिटी का पशु आहार मिलकियाना पहुंचे और देश का हर पशु स्वस्थ रहे और पशु मालिकों के सुख सम्रध्धी में व्रध्धी हो। अत्या अधुनेक भाब प्रणाली द्वारा पकाया गया के टानू रहित मिलकियाना पशु आहार मिलकियाना दूद बड़ेगा खुशियां बड़ेगी।